Redmi Note 11 मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए पिछले वीडियो के अंदर, जो मैंने पिछला Google Camera वाला वीडियो बनाया था उसमें मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आए जहाँ पे मुझे जो पता चला कि यहाँ पे पिछला वाला जो Google Camera मैंने रिकमेंड किया था वो यहाँ पे काम करना बंद कर चुका है। तो डेफिनेटली इस बार मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेके आया हूँ, एक अपडेटेड Google Camera लेके आया हूँ Redmi Note 11 के लिए। तो चलिए देख लेते हैं। तो Google Camera के सैंपल्स देखने से पहले यहाँ पे Camera को देख लेते हैं, क्या क्या सेटिंग्स आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको डाउनलोड करके रखा हुआ है। सबसे पहले आपको मैं दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे आपको वाइड एंगल, मैक्रो और मेन Camera, तीनों Camera से ही फ़ोटो शूट करने का मौका मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात है यहाँ पे इस वाले जी Camera के अंदर। वहीं पे बात करूँ यहाँ पे इसके सेटिंग की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर से नीचे यहाँ पे स्वाइप करने पे आपको यहाँ पे H D R plus enhance भी देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ है। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको गूगल का ऑटो वाइट बैलेंस भी देखने को मिल जाएगा, टाइमर रेशियो और ये सारी चीज़ आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। वहीं पे बात करूँ पोर्ट्रेट मोड की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी आप यहाँ पे wide angle camera, main camera और मैक्रो Camera से भी पोर्ट्रेट मोड ले सकते हैं, जो कि काफ़ी तगड़ी चीज़ मुझे लगी है। और यहाँ पे भी आपको H D R plus enhance का ऑप्शन मिल जाता है और गूगल का ऑटो वाइट बैलेंस, और यहाँ पे आपको फेस रिटचिंग भी देखने को मिल जाता है, सटल और स्मूथ। साथ में यहाँ पे नाइट साइड की बात करूँ तो नाइट साइड के अंदर भी यहाँ पे आपको तीनों Camera को ऑप्शन मिलता है, तीनों Camera का ऑप्शन मिलता है, wide angle camera, normal, micro macro और यहाँ पे जो नॉर्मल आपका Camera है, तीनों Camera एक्सेस करने का जो है आपको मौका मिलता है यहाँ पे, जो कि काफ़ी ज़्यादा तगड़ा चीज़ है। नाइट साइड में भी आप यहाँ पे नाइट मोड के अंदर में भी सुपर वाइड एंगल Camera जो है इसका वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा तगड़ी चीज़ मुझे लगी है इस वाले जी Camera के अंदर। और अगर मैं बात करूँ वीडियो रिकॉर्डिंग सेटिंग की, तो ये वाला पार्ट जो है सबसे ज़्यादा एक्साइटिंग है Google Camera के अंदर, क्योंकि यहाँ पे आप इस Google Camera के साथ full H D sixty F P S recording कर सकते हैं। अगर आपको मैं दिखा दूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी है full H D thirty F P S पे, जो आप यहाँ पे नॉर्मली एम आई यू आई वाले Camera में भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इसमें भी जो है आप फुल एच डी sixty F P S तक रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये देखिए फुल एच डी sixty F P S पे आ चुका और ये देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्मूथ आपको देखने को मिल रहा है। तो definitely full H D sixty F P S आप जो है तीनों Camera से रिकॉर्ड कर सकते हैं, wide angle camera, normal camera और मैक्रो वाले Camera से भी आप यहाँ पे full H D sixty F P S record कर सकते हैं। और ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अभी वाइड एंगल Camera पे जो है स्विच कर लिया है। वाइड एंगल Camera पे भी आप यहाँ पे आराम से शूट कर सकते हैं Ten eighty P sixty F P S के अंदर। सारे मोड्स का आपको जो है सैंपल देने वाला हूँ मैं आगे इस वीडियो में, तो देखते रहिए। वहीं पे मोर के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे पैनोरामा और फोटोस्फीयर देखने को मिलता है। वहीं पे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर जाने की, तो सेटिंग्स के अंदर चलते हैं और देखते हैं यहाँ पे सेटिंग्स में क्या क्या है। सबसे पहले कॉन्फ़िगरेशन है, अगर आपको कोई डालना है तो आप डाल सकते हैं। मॉड्यूल्स पे जाकर के आपको कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है। ग्लोबल के अंदर जाकर के भी आप देख सकते हैं इतने सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। डिजिटल जूम अगर आप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ऑटो नाइट मोड अगर आपको ऑन रखना है तो वो भी रख सकते हैं। मोशन फोटोज भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। फोकस ट्रैकिंग भी आपको मिलता है। तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें यहाँ पे काम करती हैं। और एडवांस के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे H D R plus control का भी ऑप्शन मिल जाता है। रॉ प्लस जेपैग भी आप यहाँ पे फोटो क्लिक कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे रॉ फोटोज़ भी आप आसानी से क्लिक कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आप जो है थर्ड पार्टी गैलरी भी यूज़ कर सकते हैं। ओवरऑल वहीं पे बात करूँ वीडियो सेटिंग की, तो वीडियो सेटिंग आप देख सकते हैं, वीडियो स्टेबलाइजेशन आपको देखने को मिलता है, लेकिन ये है ओ I S, लेकिन इस वाले फ़ोन में जो है आपको ओ I S देखने को नहीं मिलता है। तो ऊपर का जो वीडियो स्टेबलाइजेशन है उसको आपको यहाँ पे ऑन रखना है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से काम करता है। वहीं पे बात करूँ आपको अगर यहाँ पे फोर के सिक्सटी एफ पी एस का ये वाला ऑप्शन दिख रहा है तो यहाँ पे इसको ऑन मत करना, वरना ये जी कैम जो है वो यहाँ पे परमानेंटली बंद हो सकता है। तो डेफिनेटली वहीं पे यहाँ पे ये सारी चीज़ें काम करती हैं। वीडियो के अंदर फोकस ट्रैकिंग आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ फ्रंट Camera की, तो यहाँ पे जल्दी से देख लेते हैं फ्रंट Camera के अंदर आप क्या-क्या कर सकते हैं। फ्रंट Camera के अंदर ही आप देख सकते हैं इतने सारे ऑप्शंस, वही सेम ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे जो है आपको 1.4x का आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है। साथ में यहाँ पे सजेशंस भी देखने को मिलता है। पोर्ट्रेट मोड के अंदर जाकर के भी आपको वन एक्स और वन पॉइंट टू एक्स का ऑप्शन मिलता है। और नाइट साइट में भी आप यहाँ पे सेल्फी में फोटो खींच सकते हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। वहीं पे बात करूँ वीडियो की, तो ये आप देख सकते हैं वीडियो कितना क्लियर तरीके से देखने को मिल रहा है। और इसमें भी आपको जो है वन और वन पॉइंट फोर एक्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि बहुत ही तगड़ा लगता है यहाँ पे देखने में। वहीं पे बात करूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो रिकॉर्डिंग है फ्रंट फेसिंग Camera का, ये यहाँ पे जो है ten eighty P thirty F P S पे ही होगा, इससे ज़्यादा यहाँ पे नहीं हो पाएगा। और यहाँ पे नाइट फोटोग्राफर्स के लिए भी एक बात बता दूं, इसमें आपको एस्ट्रो फोटोग्राफी भी देखने को मिलती है। ये आप देख सकते हैं एस्ट्रो फोटोग्राफी आप ऑटो पे रख सकते हैं या फिर यहाँ पे परमानेंटली ऑन भी रख सकते हैं। एस्ट्रो फोटोग्राफी के अंदर भी आपको मैं एक सैंपल दे दूंगा। अब यहाँ पे हमने लोगों ने देख लिया Google Camera, जल्दी से आप देख लेते हैं इस Google Camera के रिजल्ट। ओके, तो सबसे पहले फ़ोटो से स्टार्ट करते हैं। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे लेफ़्ट में है हमारा नॉर्मल Camera जो एम आई यू आई वाला Camera है वो है, और यहाँ पे राइट में है हमारा जी Camera. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस प्रकार का आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ अब फेस पे जो लाइटिंग है ना वो यहाँ पे नॉर्मल जो स्टॉक Camera है उसने काफ़ी अच्छे तरीके से रखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे अगर मैं बात करूँ डिटेल्स की तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा मुझे लगा है जी Camera. लेकिन जी Camera यहाँ पे आप देख सकते हैं उसने जो है फेस पे यहाँ पे अच्छे से लाइटिंग को मैनेज नहीं कर पाया जी कैम, तो ये वाली बात यहाँ पे आपको थोड़ी सी देखने को मिलती है जी Camera के अंदर। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं एच डी आर इफेक्ट जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा निकल कर के आया है जी कैम के अंदर। यह है सेकेंड फोटो, यहाँ पे भी मुझे वही सेम डिफरेंस देखने को मिला है। थोड़ा सा यहाँ पे जी Camera का जो फोटो है वो थोड़ा सा ज़्यादा कॉन्ट्रास्टी आता है, लेकिन यहाँ पे डेफिनेटली जो एच डी आर है, जो एच डी आर इफेक्ट है वो सबसे बेस्ट आता है जी कैम के अंदर। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो ये देख सकते हैं, ये जो गेट के पीछे देख सकते हैं ये जो लिखा हुआ है ये कितने बढ़िया तरीके से यहाँ पे देखने को मिल रहा है जी कैम के अंदर। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं इसके अंदर जो है आपको थोड़ा सा धुल्ला धुल्ला नज़र आएगा स्टॉक Camera के अंदर, जो कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात है जी कैम के लिए। यहाँ पे जी कैम डालते ही आपके फ़ोन का जो Camera है उसमें अपग्रेड डेफिनेटली देखने को मिलता है। डिटेल्स के मामले में, एच डी आर के मामले में, शार्पनेस के मामले में मुझे ज़्यादा अच्छा लगा है जी Camera इस फोटो के अंदर। और भाई वाइड एंगल Camera पे यहाँ पे देख सकते हैं कितना बढ़िया डिटेल कैप्चर किया है Google Camera ने। यहाँ पे Google Camera के अंदर आपको फ़ोटो जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा वाइड देखने को मिलेगी, ये भी चीज़ आपको यहाँ पे मिलती है। और साथ ही साथ डिटेल्स भी यहाँ पे आपको ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है Google Camera के अंदर। कलर्स की बात करूँ तो कलर्स भी यहाँ पे Google Camera के अंदर एकदम रियल और एकदम जैसे आंखों से दिखाई दे रहा था उसी तरीके का दिखाई दे रहा है। यहाँ पे टी शर्ट का कलर आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अजीब लग रहा है स्टॉक Camera के अंदर। ओवरऑल मुझे इस वाले फ़ोटो के अंदर सिंपली Google Camera विनर निकल करके आया है वाइड एंगल Camera में भी। यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक Camera के अंदर डिटेल्स बहुत ही ज़्यादा कम है। अब यहाँ पे थोड़ा पोर्ट्रेट मोड की तरफ देख लेते हैं। इस वाले पार्ट पे यहाँ पे जो है डायनामिक रेंज आप देख सकते हैं Google Camera के अंदर ज़्यादा अच्छा है, लेकिन यहाँ पे ओवरऑल जो ब्राइटनेस है फेस के ऊपर वो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है, या फिर मैं कहूँ काफ़ी ज़्यादा अच्छा है स्टॉक Camera के अंदर। वहीं पे आप देख सकते हैं कलर जो है उसमें मुझे थोड़ा सा ज़्यादा स्टॉक Camera उतना अच्छा नहीं लगा है। स्टॉक Camera ने जो है एग्जैक्ट जो टी शर्ट का फ़ोटो था वो यहाँ पे कैप्चर तो नहीं किया, लेकिन यहाँ पे स्टॉक Camera की जो लाइटिंग है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि ये एक पोर्ट्रेट फ़ोटो है तो यहाँ पे जो इंसान है उस पर ज़्यादा फोकस होना चाहिए लाइट का, तो वो चीज़ यहाँ पे स्टॉक Camera ने बाखूबी निभाया है। लेकिन डिटेल्स की बात करूँ तो यहाँ पे स्टॉक Camera जो है डिटेल में थोड़ा सा मिस कर जाता है चीज़ों को, लेकिन वहीं पे जी कैम जो है डिटेल्स को एकदम ही बहुत ही बढ़िया तरीके से प्रिजर्व करता है। भाई पोर्ट्रेट मोड की बात हो रही है तो यहाँ पे मैंने जैसे कि आपको दिखाया इस वाले Google Camera के अंदर जो है आप portrait mode wide angle camera से भी शूट कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों ही फोटोज़ यहाँ पे Google Camera के वाइड एंगल Camera से शूट किया गया है। देख सकते हैं कितना ज़्यादा बढ़िया लुक आया है। वाइड एंगल फ़ोटोज़ में भी यहाँ पे आपको बोके देखने को मिल रहा है, कटआउट वगैरह देख सकते हैं कितना ज़्यादा बढ़िया आया हुआ है यहाँ पे। तो डेफिनेटली ये जो जी कैम है ये यहाँ पे वाइड एंगल Camera में पोर्ट्रेट मोड काफ़ी खूबसूरत तरीके से ले रहा है। लेकिन वहीं पे जो स्टॉक Camera है उसमें आपको ऐसा कुछ वाइड एंगल पे पोर्ट्रेट मोड का जो है ऑप्शन नहीं मिलता। ये और एक फ़ोटो है जहाँ पे डायनामिक रेंज काफ़ी बढ़िया तरीके से टेस्ट हो रहा है। लेफ्ट साइड पर देख सकते हैं जो फेस है वो उतने अच्छे तरीके से यहाँ पे कैप्चर नहीं हुआ है, थोड़ा सा ब्लैक हो गया है। जैसे ही यहाँ पे पीछे सन आ गया फ़ोटो के अंदर तो यहाँ पे स्टॉक Camera ने जो है थोड़ा सा जो है इनकंसिस्टेंट रह करके यहाँ पे आपको जो है दिया है ये वाला रिजल्ट। ये देख सकते हैं यहाँ पे फेस पे उतना अच्छा जो है लाइटिंग नहीं आई है, लेकिन वहीं पे जी कैम के अंदर देख सकते हैं कितना बढ़िया फ़ोटो आया है। सब्जेक्ट भी काफ़ी अच्छे तरीके से लाइट अप है और साथ में यहाँ पे बैकग्राउंड भी बहुत ही अच्छा दिख रहा है। यहाँ तक कि जो सन का लाइट है वो भी यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे तरीके से देखने को मिल रहा है। लेकिन वहीं पे जो वाइड एंगल Camera है उस पर आप देख सकते हैं यहाँ पे जो डायनामिक रेंज है वो बढ़िया निकल करके आया है स्टॉक Camera के अंदर। अगर आपके पीछे लाइट है, अगर आपके पीछे सूरज है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वाइड एंगल Camera पे अगर आपको फ़ोटो खींचना है तो स्टॉक Camera से फ़ोटो खींचिएगा, क्योंकि यहाँ पे स्टॉक Camera में जो है वाइड एंगल Camera के साथ पीछे से अगर लाइट आ रही है तो उसमें ज़्यादा अच्छा फ़ोटो निकल करके आता है। ये देख सकते हैं यहाँ पे Google Camera ने जो है उतना अच्छा शॉट नहीं लिया है। फेस यहाँ पे देख सकते हैं और जो सब्जेक्ट है वो हमारा यहाँ पे देख सकते हैं कितना ज़्यादा डार्क हो गया है। लेकिन वहीं पे एम आई यू आई का जो स्टॉक Camera है वो देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से इसने सब्जेक्ट को भी कैप्चर किया है और बैकग्राउंड को भी कितना बढ़िया रखा गया है यहाँ पे। अब यार यहाँ पे इस वाले फ़ोटो में आप देख सकते हैं डायनेमिक रेंज, डिटेल्स और लाइटिंग कंट्रोल किसने ज़्यादा अच्छा किया है। यहाँ पे सीधा मैंने सूरज की तरफ फ़ोन को ऐसे पकड़ा हुआ था और यहाँ पे सीधा मैंने फ़ोटो क्लिक किया। सिंपली मैंने कुछ भी टैप वगैरह नहीं किया, स्क्रीन पे कुछ भी चेंज नहीं किया है, सिंपली यहाँ पे फ़ोटो क्लिक किया है और यहाँ पे देख सकते हैं डायनेमिक रेंज किस प्रकार का आया हुआ है। मैं सिंपली कहना चाहूँगा कि Google Camera ने जो है लाइटिंग बहुत ही बढ़िया तरीके से कंट्रोल किया और एच डी आर देख सकते हैं यहाँ पे कितना ज़्यादा बढ़िया आया हुआ है Google Camera के अंदर। इस पेड़ के पास देखिए यहाँ पे आपको ये रिक्शा खड़ा हुआ देखने को मिलेगा और क्लियर तरीके से आपको सारी डिटेल्स देखने को मिलेंगी। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक Camera के अंदर आपको जो है उतना डिटेल जो है शेडो वाले पार्ट में देखने को नहीं मिलेगा और यहाँ पे जो सन है वो भी यहाँ पे उतने अच्छे तरीके से कैप्चर नहीं किया है स्टॉक Camera ने। तो इस वाले फोटो में जी Camera विनर है। ओके, तो यहाँ पे सेल्फी Camera के अंदर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का यहाँ पे फोटो आता है। वहीं पे बात करूँ कि यहाँ पे जो लाइटिंग कंट्रोल है वो यहाँ पे जो है मुझे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगा है Google camera के अंदर, लेकिन यहाँ पे Google Camera पे देख सकते हैं फेस जो है वो उतना अच्छा नहीं आया है। तो अगर आप सेल्फीज़ वगैरह क्लिक करते हैं ज़्यादातर तो आप यहाँ पे जो है स्टॉक Camera के साथ जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे डिटेल्स के मामले में Google Camera अभी भी बेहतर है। पोर्ट्रेट मोड की बात करूँ सेल्फी Camera के अंदर तो यही देख सकते हैं यहाँ पे जो है Google Camera ने सिंपली बहुत ही बढ़िया काम किया है। यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक Camera के अंदर डिटेल बहुत ही गायब सा हो गया है, डिटेल बिल्कुल भी नहीं सा देखने को मिलता है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जो Google Camera है उसने बहुत ही अच्छे तरीके से डिटेल्स कैप्चर करे हैं, skin tones, colours, light effect और पूरा अच्छे तरीके से यहाँ पे जो है फ़ोटो को प्रेजेंट किया है। बात करूँ यहाँ पे एज डिटेक्शन की तो वो भी यहाँ पे मुझे ज़्यादा अच्छा लगा है जी Camera के अंदर। यही देख सकते हैं यहाँ पे स्टॉक Camera के अंदर इस वाले पार्ट पे जो है आपको कमी देखने को मिलती है। वहीं पे यहाँ पे जी कैम पे देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से जो है इसने कटआउट निकाला है। तो अगर आपको ये जी Camera डाउनलोड करना है तो नीचे सिंपली आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, मैंने ड्राइव का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं इस जी Camera को। बाकी इतना था इस वीडियो में, आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो गाइस नीचे लाइक बटन दबाइए और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।